करनाल में चल रही चुनावी प्रक्रिया के चलते विभिन पार्टियों द्वारा अपना चुनाव पर違う बढ़ा दिया गया है प्रंतु जन्नायक जिन्ता पार्टी के करनाल विधान सभा से उमीद्वार तेज बहादुर यादव जो मुख्य मंत्री के सामने चुनाव मैदान में है उनको एक मामले में जहांसी में पुलिस द्वारा अन्य साथियों के साथ गिरफ्तार कर लिया गया है जिससे जन्नायक जिन्ता पार्टी के कारे कर्टाओं में भारी रोश व्यापत है जन्नायक जिन्ता पार्टी के युवा नेता अमंदी सिंग चावला के वह अन्य पदादिकारियों द्वारा आज सेक्टर छे में प्रेस कॉन्फरेंस आयोजित करिया है जानकारी दी गई के नेता इस चाल को काम्याब नहीं होने देंगे उन्होंने कहा कि मुख्य मंत्र को पूर सैनिक तेज बहादूर यादव के सामने अपनी भार दिखाई पर दे रही है इसलिए ये ऐसे हत्कंडे अपना रहे हैं इस मोके पर अन्य पदादिकारी मुदूद रहे पूषपेंदर यहादव मटर जो हुआ उसे पुलिस के दौरा मटर किया गयारे टेज, बादूर जी वहाँ एक न्याय की मांग कर रहे थे कि वहाँ पर न्याय दिया जाए और जब यहांसे नमंकर रद करने का प्रक्रिया खतम हो गई दिन्ह लगा कि यहांसे नंहीं रद नहीं हो सकता आप जानते हैं वारा नसी में भी बोदी जी जब के सामने जब चुनाव लड़े तो वहाँ पर नावंकन रद करवाया गया यहां भी पूरी कोशिश की गई जब नावंकन रद नहीं हो पाया तो एक शडियंतर के तहत जब इने लगा खट्र साथ ही है वहाँ बीजेभी सरकार है उसे दबाव दे कर ॅखराब करने का मोल ऐ है दूसरा कोई तरीका ही नहीं है एक अराम से अगर आप में प्रोटेस्ट कर सथ उसमें दिक्तत क्या तो क्या आप क्या करवाई करते हैं आएंगे हैंनेवाद